हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Magnet Brains के शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग हमारी पूरी टीम मिलकर आपको यानी कि के ट्वेल्व के हमारे प्यारे स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कराते हैं free of cost high quality education of all subjects. चाहे आप किसी भी क्लास के बच्चे क्यों ना हो, आप किसी भी सब्जेक्ट की पढ़ाई क्यों ना करना चाहें, आप हमारे यूट्यूब चैनल पर आ सकते हैं, हमारी वेबसाइट और एप्लीकेशन को भी चेकआउट कर सकते हैं। तीनों जगह आपको सारे वीडियोस प्रॉपरली अरेंज मिलेंगे क्लास वाइज और सब्जेक्ट वाइज प्लेलिस्ट के फॉर्मेट में, सो that आप अपनी पढ़ाई प्रॉपरली तरीके से कर सको और पढ़ाई करते वक्त आपको किसी भी प्रॉब्लम का सामना ना करना पड़े। इसी के साथ जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं हमारे, यानी कि वो बच्चे जो क्लास सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक किसी भी क्लास में पढ़ाई कर रहे हैं हिंदी मीडियम बोर्ड से, यानी कि पांच boards, UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड। अगर ये पांच स्टेट बोर्ड से अगर आप कोई भी हिंदी मीडियम बच्चे को जानते हो या आप खुद इन पांच बोर्ड से रिलेटेड हो, तो Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर अभी जाओ, उसको सब्सक्राइब करो, क्योंकि Magnet Brains Hindi medium YouTube की जो टीम है हमारी, हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल जो है हमारा, उसकी पूरी टीम हिंदी मीडियम वाले बच्चों को 100% free of cost high quality education provide कराने में लगी हुई है। तो बढ़िया तरीके से पढ़ाई करो, जैसे इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों को कराई जा रही है, वैसे ही हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी पूरी तरह से तैयारी कराई जा रही है। नोट्स अगर आपको डाउनलोड करना है तो हमारे पास Magnet Brains की वेबसाइट पर और एप्लीकेशन पर क्लास सिक्स से लेकर class 12 Hindi medium as well as English medium के सारे सब्जेक्ट्स के डिटेल्ड नोट्स अवेलेबल हैं, जो बढ़िया एक्सपर्ट्स द्वारा बनाए गए हैं, आप डाउनलोड कर सकते हैं। This side Zeeshan, your maths mentor, आप सभी का स्वागत करता हूं। आज इस सेशन में बेटा अपन क्लास 12th determinants जो चैप्टर हम पढ़ रहे हैं उसका नेक्स्ट टॉपिक आ चुका है, उस टॉपिक को समझेंगे डिटेल में। क्या है भैया? Area of a triangle. अरे सर ये तो बड़ा इजी तरीका है, half into base into height. नहीं बेटा नहीं, सुनो, इस पूरे लेक्चर में हम जानेंगे कि डिटर्मिनेंट की हेल्प से, डिटर्मिनेंट की एप्लीकेशन से हम area of triangle कैसे निकाल सकते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज का बढ़िया वाला लेक्चर। ये सारी पॉइंट्स रहे बेटा, पॉइंट्स पढ़ेंगे अपन धीरे धीरे। फर्स्ट पॉइंट क्या कह रहा है, ठीक है, let us read. The area of the triangle in determinant form is calculated in coordinate geometry when the coordinates of the vertices of the triangle are given. देखो तुमको बताता हूं, सुनो, जैसे मान के चलो ये अपना एक ट्रायंगल है, ठीक है, ये अपना एक ट्रायंगल है, ठीक है सर, ठीक है। अब तुमको यहां पर क्या दिया गया, तुमको यहां पर इस पॉइंट से लेकर इस वाली बेस के ऊपर एक परपेंडिकुलर लाइन दी गई और तुमसे पता क्या कहा गया, ध्यान से सुनना बेटा, तुमसे कहा गया दोस्त ये जो है ना ये 10 सेंटीमीटर लॉन्ग है, ये 10 सेंटीमीटर लॉन्ग है, और ये जो एल्टीट्यूड है, एल्टीट्यूड कह लो, हाइट कह लो, जो कहना है तुम्हें कह लो, ये 6 सेंटीमीटर लॉन्ग है। अब तुमसे पूछा जाए कि इस ट्रायंगल का एरिया निकालो तो तुम कैसे निकालोगे बेटा? इस ट्रायंगल का बेसिक एरिया का फॉर्मूला जो होता है वो क्या होता है sir? Area of a triangle, area of a triangle is equal to half into base, है ना, half into base into height.
है ना, जिस बेस की बात करी जाएगी उसी पर बनने वाली हाइट ये हम कैलकुलेट करते हैं, है ना। बड़े आराम से कर लेंगे सर। क्या, हाफ इंटू बेस, बेटा बेस है 10 यानी 10 लिखा, हाइट बेस के ऊपर बनने वाली हाइट 6 है तो यहां 6 लिखा बेटा, आंसर आ गया 30 सेंटीमीटर स्क्वायर। बड़े आराम से आंसर आ गया। लेकिन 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 अगर मैं तुमसे कहूं कि बेटा ध्यान से सुनना बेटा, कि यहां तुमको हाइट नहीं दी गई है, यहां तुमको हाइट नहीं दी गई है। अब इस बार तुमको दिया गया है कि भाई साहब ये 12 सेंटीमीटर है, ठीक है सर, भाई साहब ये अपना 14 सेंटीमीटर है, ठीक है सर, ओ भैया ये अपना 16 सेंटीमीटर है, ठीक है सर। अब आपसे कहा गया इसका एरिया निकालो, तो अब क्या करोगे आप सर, यहां तो हमको हाइट दी ही नहीं गई है। तो इस कंडीशन में क्लास नाइन्थ का एक चैप्टर हमने पढ़ रखा है, हिरोन्स फॉर्मूला। सर उसमें क्या करते हैं, ट्राइंगल का एरिया निकालने के लिए हम एक फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हैं, जिस फॉर्मूले को हम बोलते हैं S under root S, S minus A, S minus B, S minus C, है ना। अगर तुमने बिल्कुल शिद्दत के साथ क्लास नाइन थोड़ी भी शिद्दत के साथ पढ़ी होगी तो तुम्हें याद आ गया होगा कि हाँ सर ये फॉर्मूला तो हमको दिखा दिखा लग रहा है, भले ही मैं तुमसे तीन चार चार तीन चार साल पुरानी बात पूछ रहा हूं, पर यार याद तो होगी थोड़ी बहुत, है ना। ऐसे क्या होता है सर, सर एक साइड ऑफ ट्राइंगल हम ले लेते हैं ए, यानी कि इसको ए मान लो, है ना, ये हो जाएगी बी, 14 बी हो जाएगी, और सर हमारा जो थर्ड साइड है सी हो जाएगी, वो 16 हो जाएगी, 16 सेंटीमीटर, है ना। ए बी सी बेटा क्या होती है, साइड्स ऑफ ट्रायंगल। अच्छा एस क्या होता है, एस होता है सेमी पैरामीटर। क्या होता है बेटा एस, एस होता है सेमी पैरामीटर, पैरामीटर का आधा। अगर मैं पैरामीटर की बात करूं तो पैरामीटर होगा सर साइड का सम, साइड्स का सम। तो A plus B plus C ये हो गया बेटा पैरामीटर, पैरामीटर का आधा मतलब डिवाइड बाय टू हो गया सेमी पैरामीटर यानी एस। तो बेटा ए बी सी हमारे पास है, एस हम निकाल सकते हैं 12 प्लस 14 प्लस 16 अपॉन टू, आराम से कैलकुलेट हो जाएगा। एस निकाल देता हूं तुम्हारे लिए, चलो एस हो जाएगा बेटा 12 12 12, 12 टू ज़ा 24, 12 थ्री ज़ा 36, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 42 अपॉन टू, तो ये आंसर आ जाएगा, मतलब एस आ जाएगा सेमी पैरामीटर 21 सेंटीमीटर, ठीक है। सेमी पैरामीटर आ गया बेटा 21 सेंटीमीटर। अब 21, 21 माइनस 12, 21 माइनस 16, 21 माइनस 14 सॉल्व कर लेना, आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर ये भी ना दिया हो तब कैसे ट्राइंगल का एरिया निकलेगा? मतलब अगर हमें ये भी ना दिया हो, ईच साइड की लेंथ भी ना दी हो, हमें सिर्फ एक काम दिया हो, सिर्फ एक चीज, क्या सर? ध्यान से सुनना बेटा, अगर हमें ट्रायंगल के वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स दिए हों, मतलब सर x कॉमा y यानी x1 comma y1, ठीक है, x कॉमा y यानी बेटा x2 comma y2, X comma y यानी x three comma y three, अगर हमको ये चीजें दी गई हैं तब हम कैसे निकालेंगे? यहां तो half into base into height भी नहीं लगेगा, यहां तो भैया हीरोन्स फॉर्मूला भी नहीं लगेगा, यहां कैसे कर सकते हैं? देखो हीरोन्स फॉर्मूला यहां लगाया जा सकता, अगर तुम थोड़े से ज्यादा पढ़े लिखे हो तो तुम यहां हीरोन्स फॉर्मूला लगा सकते हो। कैसे? क्लास टेंथ में हमने डिस्टेंस फॉर्मूला पढ़ा था कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में। सर इन दोनों के बीच में डिस्टेंस फॉर्मूला लगा लेना, कुछ ना कुछ डिस्टेंस आ जाएगा। इन दोनों के बीच में डिस्टेंस फॉर्मूला लगा लेना, कुछ ना कुछ डिस्टेंस आ जाएगा। इन दोनों के बीच में डिस्टेंस फॉर्मूला लगा लेना, कुछ ना कुछ डिस्टेंस आ जाएगा। फिर हीरोन्स फॉर्मूला लग सकता है, फिर एरिया निकल जाएगा। बहुत लेंदी हो जाएगा प्रोसेस, बहुत लेंदी हो जाएगा, है ना। डिस्टेंस फॉर्मूला याद है ना, under root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। लेकिन अगर हमें हीरोन्स फॉर्मूले से नहीं करना है, हमें डिस्टेंस फॉर्मूला नहीं लगाना है, तब क्या करेंगे? तब बेटा यहां पर हम डिटर्मिनेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब पढ़ो बेटा आगे देखो, finding the area of the triangle in determinant form, determinant format में, डिटर्मिनेंट की मदद से, is one of the important application of determinant. इस चैप्टर का जो नाम है डिटर्मिनेंट, उसकी एप्लीकेशन, उसका यूज, उसका इंप्लीमेंटेशन कहां हो रहा है सर? यहां होता है। area of triangle निकालने में हमें डिटर्मिनेंट का प्रोसेस या मेथड हेल्प कर सकता है पूरी तरह से, ठीक है। Generally we determine the area of the triangle using the formula half into base into height, है ना, half into base into height, half into product of the base and the altitude, altitude को हाइट बोलते हैं। But if the height of the triangle is not known and its vertices are given, vertices दिए हों, vertices भी कैसे दिए सर? इस प्रकार दिए वर्टिसेस, यानी कोऑर्डिनेट्स के फॉर्म में हमें वर्टिसेस दिए हो। हो सकता है ये दिया हो वन कॉमा थ्री, हो सकता है ये दिया हो फाइव कॉमा माइनस टू, हो सकता है ये दिया हो थ्री कॉमा नाइन, कुछ भी दे सकते हैं। वर्टिसेस दिए हो वो भी कोऑर्डिनेट्स के फॉर्म में सर, तब जाके हम क्या करते हैं, then we can find the area of the triangle using determinant formula. तब जाके हम एरिया ऑफ द ट्रायंगल निकाल सकते हैं। और कैसे निकाल सकते हैं? डिटर्मिनेंट का फॉर्मूला यूज करके। तो अब अपन पढ़ने वाले हैं कि हम इस ट्रायंगल में डिटर्मिनेंट का इस्तेमाल करके इसका एरिया कैसे निकाल सकते हैं। और ये नई चीज नहीं है, ये जो फॉर्मूला अभी आपके सामने आएगा ना बेटा, ये फॉर्मूला आपने क्लास टेंथ में पढ़ा होगा, लेकिन उन बच्चों ने पढ़ा होगा जिन बच्चों ने डिलीटेड सिलेबस पढ़ा है। अगर आपने डिलीटेड सिलेबस पढ़ा होगा तो आपको याद आ जाएगा, और अगर आपने डिलीटेड सिलेबस नहीं पढ़ा होगा तो आपको याद नहीं आ पाएगा, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं। सॉरी, देखो ये बना अपना ट्रायंगल। अब सुनो, The area of the triangle in determinant form can be calculated if the vertices of the triangle are given. चलो ट्रायंगल के वर्टिसेस दिए, x1 y1, x2 y2, x3 y3, ठीक है, वर्टिसेस दिए। If we have a triangle ABC, sir जी हमारे पास एक ट्रायंगल ABC है, लो भैया नाम रख दिया A B C, ठीक है, है ना, A B C, we have a triangle A B C with vertices A, A है एक्स वन वाई वन, ठीक है सर, बी है एक्स टू वाई टू, ठीक है सर, बी है एक्स टू वाई टू, सी है बेटा एक्स थ्री वाई थ्री, ठीक है sir. Then its area can be calculated as, तब जाके हम इस ट्राइंगल का एरिया निकाल सकते हैं एक बहुत ही चुन्नू मुन्नू फॉर्मूले से। सर क्या है, area of triangle, area of triangle को बेसिकली अपन ऐसे ट्राइंगल भी बना सकते हैं, ये भी area of triangle ही पढ़ा जाएगा इसको, इज इक्वल टू हाफ जरूर लगा देना सर, हाफ जरूर लगा देना, ठीक है सर, हाफ लगा दिया। डिटर्मिनेंट का निशान लगाओ, डिटर्मिनेंट का सिंबल लगाया सर, है ना, डिटर्मिनेंट का क्या लगाया बेटा, सिंबल, ठीक है। कुछ नहीं करना है, बस एक चीज याद रखना है, कुछ खास नहीं करना है, बस एक चीज याद रखो, क्या सर, पहले वाले पॉइंट का एक्स वन वाई वन यहां लिख दो बेटा, एक्स वन वाई वन, फिर दूसरे वाले का एक्स टू वाई टू इसके नीचे लिख दो सर, एक्स टू वाई टू, तीसरे वाले का एक्स थ्री वाई थ्री इसके नीचे लिख दो बेटा, एक्स थ्री वाई थ्री, और बेटा यहां वन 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 लिख दो, बस बात खत्म। अगर आपने इसको सॉल्व कर लिया आपको आंसर मिल जाएगा। देखो बन गया formula, x one x two x three, x one x two x three, y one y two y three, y one y two y three, one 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 one. अब डिटर्मिनेंट ऑफ ऑर्डर थ्री आपको निकालना आना चाहिए। मान के चलो ये, ये क्या है, ये थ्री बाय थ्री का अपन के पास डिटर्मिनेंट निकालने की बात हो रही है। भाई थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालना सीखा है बेटा अपन ने, बहुत अच्छे से सीखा है, पूरा वीडियो बनाया है मैंने उस पर बनाया है ना। डिटर्मिनेंट ऑफ थ्री बाय थ्री कैसे आता है, बहुत आंसर इजी है सर, अभी बता दूंगा आगे, डोंट वरी, आराम से बताऊंगा, सब्र रखो। ये होता है area of triangle का फॉर्मूला। इसको याद भी करने की एक ट्रिक बताऊंगा तुमको, जिसकी मदद से तुम बहुत जल्दी एक, ये फॉर्मूला याद भी कर लोगे। देखो सुनो मेरी बात सुनना ध्यान से, ठीक है, <clears throat> ध्यान से सुनना सर जी। ये अपने पास ट्राइंगल है, ठीक है सर, ट्राइंगल है सर, यहां इसका नाम है ए, इसका नाम है बी और इसका नाम है सर सी, ठीक है भाई। इसकी वर्टिसेस है सर x1 y1, अभी अपन वर्टिसेस कुछ और भी लेके सॉल्व करेंगे, ठीक है, x1 y1 sir, इसकी वर्टिसेस है x2 y2, ठीक है, x2 y2, और सर इसकी वर्टिसेस है x3 y3, ठीक है, x3 y3, done. अब सर आप कह रहे हो कि अगर हमें इसकी वर्टिसेस की मदद से इसका एरिया निकालना है, ट्राइंगल का एरिया निकालना है, तो सर area of triangle का क्या सर डिटर्मिनेंट की मदद से हम फॉर्मूला निकाल सकते हैं। area of triangle का क्या फॉर्मूला लगेगा सर, डिटर्मिनेंट की मदद से बस कुछ नहीं करना है, हाफ लिखकर डिटर्मिनेंट का अपन को सिंबल लगाना है। पहले वाले पॉइंट यानी वर्टेक्स के जो कोऑर्डिनेट्स हैं वो लिख लो, एक्स वन वाई वन लिख लो सर, एक्स वन लिखो, ठीक है, और थोड़ा स्पेस पे वाई वन लिख लो, थोड़ा दूर, ठीक है, और वन लिख दो, बस खत्म।
X two Y two लिख दो, इसके नीचे एक्स टू और इसके नीचे वाई टू और सर इसके नीचे वन लिख दो बस, ठीक है। Sir x three y three लिख के वन लिख दो, एक्स थ्री वाई थ्री और वन, वन जरूर लिखना, वन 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 बस। और सर इसको सॉल्व कर दो, we will get our answer. कुछ नहीं करना है, इसको सॉल्व करना है and we will get our answer for sure. ठीक है, डन है क्या? हाँ सर, देखो ये डिटर्मिनेंट बना दो, इधर इधर डिटर्मिनेंट बना दो, ये डिटर्मिनेंट के सिंबल्स होते हैं, ठीक है, ये है। अब सर इसको सॉल्व कैसे करते हैं? अगर आप इसको सॉल्व करना भूल गए तो फिर आपने इसका मतलब मेरे वीडियो सारे नहीं देखे या फिर आपने अच्छे से पढ़ाई नहीं करी। चलो इसको सॉल्व करना सिखा दूं। देखो ये थ्री बाय थ्री का डिटर्मिनेंट है, वन बाय टू तो लगा रहेगा सर, है ना, वन बाय टू की तो अभी अपन बात ही नहीं करेंगे, वन बाय टू को थोड़ी देर के लिए भूल जाओ, जब अपन का फाइनल आंसर आएगा तो वन बाय टू लगा देंगे। सुनो, इसको सॉल्व करने के लिए सर हमें एक रो या एक कॉलम चूज करनी पड़ती है, या तो एक रो को चूज कर लो या एक कॉलम को चूज कर लो। तो अपन ने क्या करा, अपन एक रो चूज कर लेते हैं सर। क्या चूज कर लेते हैं? Let us choose a row. तो हम एक काम करते हैं sir, let us choose a row, ठीक है, अपन ने ये वाली रो चूज कर ली, ठीक है, क्लियर है क्या? हाँ सर क्लियर है, ठीक है, ये वाली रो अपन ने सर चूज कर ली, ऊपर वाली, है ना, कोई भी कर सकते हो, रो या कॉलम आपकी मर्जी है, अपन ने ये चूज कर ली, ठीक है, कोई दिक्कत कोई समस्या? नो दिक्कत नो समस्या सर, ठीक है। अब इनके अंदर चूज करने के बाद जो चीजें लिखी हैं उनको लिख लो सर। एक्स वन लिखो, ठीक है, एक्स वन वाई वन, ठीक है सर, और वन, ठीक है सर, लिख लिया। क्लियर है? बिल्कुल क्लियर है, सुनते हैं ना बस जी सर। अब सबसे पहला एलिमेंट जो होता है ना डिटर्मिनेंट का, सबसे पहला एलिमेंट वो पॉजिटिव लिया जाता, तो ये पॉजिटिव लिया जाएगा, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव, प्लस माइनस प्लस, ठीक है। पहला प्लस लिया जाएगा, ये ध्यान रखना, पहला पूरे डिटर्मिनेंट का सबसे पहला प्लस लिया जाएगा, फिर ऑल्टरनेट होता प्लस माइनस प्लस, ये प्लस था तो अब ये माइनस होगा, माइनस प्लस माइनस, ये माइनस था तो अब ये प्लस होगा, प्लस माइनस प्लस, इतनी सी बात है। तो सर ये प्लस हो गया, ये माइनस, ये प्लस, यहां सिंबल लगा देंगे प्लस माइनस और प्लस। बात क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है। अब सुनते जाना, बस बात खत्म हो रही है बेटा। अब आप क्या करेंगे, x1 को टारगेट करेंगे, इसको टारगेट करेंगे x1 को। x1 को बनाने वाली रो को काट दो, x1 को बनाने वाली कॉलम काट दो, ये जो बचा इसको लिखेंगे बस अपन, ठीक है, ये जो बचा इसको लिखेंगे क्या, y2 1 y3 1, ठीक है सर। यहां लिखेंगे बेटा अपन y2 1 y3 1, ठीक है, y2 1 y3 और 1। क्लियर है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। अब अपन यहां पर स्टिक्स लगा देंगे भैया, लीजिए सर, डन। तो ये डिटर्मिनेंट में लिख दिया सर, बिल्कुल परफेक्ट है सर, इसको साइड में कर देंगे। अब बेटा अब अपना टारगेट कौन रहेगा? अब अपना टारगेट है y1। y1 को बनाने वाली रो और y1 को बनाने वाली कॉलम को काट दो, जो बचेगा वो लिख दो x2 x3 1 1, x2 x3 1 1, ठीक है। यहां लिख देंगे बेटा x2 x3 और 1 1। आराम से समझा रहा हूं तुमको, आराम से, ठीक है सर, परफेक्ट है, बिल्कुल परफेक्ट है सर। यहां पर इसको लगाया और यहां पर इसको लगा दिया डिटर्मिनेंट के सिंबल्स के साथ, ठीक है, है ना। अब वन को टारगेट करो बेटा, अब वन को टारगेट करो, ये वन, वन को बनाने वाली रो और वन को बनाने वाली कॉलम को काट दो, x2 x3 y2 y3, ठीक है, x2 x3 y2 y3, ठीक है, x2 x3 y2 y3, clear है? हाँ सर बिल्कुल क्लियर है, ठीक है, डन सर। चलो अब अब अपन इसको तो बहुत आराम से सॉल्व करना जानते हैं। ये टू बाई टू का क्या है सर? ये टू बाई टू का क्या है दोस्त? ये टू बाई टू का डिटर्मिनेंट है सर। तो टू बाई टू का डिटर्मिनेंट तो इजीली निकल जाता है। कैसे निकलता? क्रॉस मल्टीप्लाई से। देखो y two into one, ठीक है, और y three into one तो वाई थ्री आएगा, बस बीच में माइनस लगा दो ब्रैकेट और सर एक्स वन, ठीक है, done sir. Minus y one लगाओ, ठीक है, x two into one x two, x three into one x three, बीच में माइनस जरूर लगा देना, माइनस लगाया, प्लस का वन लगाओ, ठीक है, प्लस का वन लगाया, x two into y three, x two into y three, ठीक है, एक्स टू वाई थ्री और sir x three y two, x three y two, बीच में माइनस जरूर आएगा सर, ब्रैकेट लगाओ। ये जो आया सर इसको ब्रैकेट में पैक करके वन बाय टू जरूर लगा देना, क्योंकि इनको वन बाय टू जरूर लगाना है, है ना, वन बाय टू सर ये आंसर आ गया, ये आंसर आ गया। अब जब इसको अच्छे से सॉल्व करेंगे और इसको थोड़ा सा अपन कह सकते हैं कि सिंप्लीफाई करेंगे तो अपन को एक अच्छा सा और प्यारा सा फॉर्मूला मिलेगा। क्या मिलेगा? अच्छा सा और प्यारा सा फॉर्मूला मिलेगा। और वो फॉर्मूला क्या है मैं आपको बता देता हूं अभी, रुक जाओ। अरे भाई ये छोटा क्यों नहीं हो रहा? अच्छा इससे छोटा नहीं होगा, कोई बात नहीं, ठीक है इधर आ जाओ, <clears throat> चलो कोई बात नहीं, इससे छोटा नहीं होगा ये। तो sir finally area of triangle using determinant क्या होगा? Area of triangle using determinant का जो फॉर्मूला बनेगा वो फाइनली देखो बेटा जल्दी से देखो, वन बाई टू बड़ा ब्रैकेट, ठीक है, बड़ा ब्रैकेट, हाँ सर बेटा एक्स वाई माइनस वाई लिख लो, एक्स ब्रैकेट थोड़ा सा दूर है ना, x bracket y minus y bracket close, तीन बार लिखो ऐसा, ठीक है, x bracket y minus y, x bracket y minus y और ब्रैकेट बंद कर दो, ठीक है, ऐसे लिखो, ट्रिक बता रहा हूं तुमको बस। हाँ सर बहुत सिंपल सी ट्रिक है सर। यहां लिखो वन टू थ्री, यहां वन टू थ्री लिख दो। अब टू से शुरू करो, वन से शुरू करो, अब टू से, टू थ्री फोर मत लिख देना, वन आएगा। टू से शुरू करो, अब थ्री से शुरू करो, थ्री वन टू। इतनी बात क्लियर है? बस बीच में प्लस लगा दो, प्लस प्लस, लो बन गया formula. Formula for the area of triangle क्या sir? Half bracket x one bracket y two minus y one, sorry y two minus y three plus y three minus y one और फिर y one minus y two. ये रहा बेटा आपका पूरा, जल्दी से देख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, I am just erasing this, ठीक है, डन सर, चलो डन। चलो भाई, तो इतना तो आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है, डन। चलिए सर, इसको मैं इरेज कर रहा हूं अब, ठीक है, I am erasing this all, ठीक है सर। देखो ये लिखा हुआ है formula, you can read it out. देखो मैं इसको मैच कर रहा हूं, एक्स वाई माइनस वाई, देखो ये लिखा था, देखो एक्स वाई माइनस वाई लिखवाया था पहले मैंने, कहां चला गया, देखो x y minus y one two three, देखो यहां पर भी वन टू थ्री लिखा होगा, वन टू थ्री है ना। फिर बेटा x y minus y two से शुरू होगा, यहां पर मैंने वन से शुरू करा था, वन टू थ्री, तो अब two two three one, two three one, देखो टू थ्री वन, फिर थ्री वन टू। तो बेसिक सी चीज है, फॉर्मूला डायरेक्ट याद कर लोगे मजा आ जाएगा, ये सब लिखने की तुम्हें जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। डन है सर, बिल्कुल डन है। आगे चलते हैं सर, ठीक है, let us move on. Remark, भैया जी रिमार्क पढ़ो, remark, since area is a positive quantity we always take the absolute value of the determinant. क्या होता, कभी-कभी डिटर्मिनेंट जब हम सॉल्व करते हैं, ध्यान से सुनना, कभी-कभी जब हम डिटर्मिनेंट सॉल्व करते हैं तो डिटर्मिनेंट पॉजिटिव भी वैल्यू आ जाती, जीरो भी आ जाती, नेगेटिव भी आ जाती। पर जब area of triangle निकाले तो अगर डिटर्मिनेंट कैलकुलेट कर, देखो area of triangle हम डिटर्मिनेंट की मदद से कैसे कैलकुलेट करते हैं सर, देखो ये है, ये ये ट्राइंगल है, ये वर्टिसेस है, ये वाला फॉर्मूला लगा दिया, वर्टिसेस की मदद से निकाल तो डिटर्मिनेंट ही रहे ना, ये डिटर्मिनेंट कैलकुलेट तो हो ही रहा है। अब हो सकता है ये डिटर्मिनेंट हमें नेगेटिव वैल्यू दे, हो सकता है, तो उस नेगेटिव वैल्यू की माइनस को हम इग्नोर कर देंगे, हम सीधा पॉजिटिव ही उठाएंगे। हम कौन सी वैल्यू उठाएंगे डिटर्मिनेंट की, नेगेटिव नहीं, एब्सोल्यूट वैल्यू मतलब पॉजिटिव। मान के चलो इस पूरे डिटर्मिनेंट को सॉल्व करके हमने पाया कि माइनस का नाइन आया, हम माइनस का नाइन नहीं लिखेंगे, फिर हम इसके लिए प्लस का नाइन लिखेंगे, one by two into nine, not minus का नाइन, ठीक है, क्लियर है। तो ये पहला रिमार्क हो गया सर, है ना, ये अपना पहला रिमार्क हो गया। दूसरा, if area is given, use both positive and negative values of the determinant for calculation. जब एरिया दिया हो और आपसे कोई कोऑर्डिनेट्स निकालने हो, कोई पॉइंट निकालना हो, ध्यान से सुनो, जब एरिया दिया हो, उल्टा उल्टा केस हो गया, अभी हमारे पास कोऑर्डिनेट्स दिए गए थे, हम एरिया निकाल रहे हैं, अब उल्टा हो गया। इफ एरिया इज गिवन तो हमें क्या करना है, हमें डिटर्मिनेंट के दोनों वैल्यूज के साथ कैलकुलेशन करनी है। मतलब मान के चलो इसका, अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल भी सॉल्व करके दिखाऊंगा, डोंट वरी, इस पे एक एग्जाम्पल सॉल्व करके दिखाऊंगा आपको, ठीक है, डन सर।
The area of the triangle form by three collinear points is zero. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मान के चलो मैंने आपको तीन पॉइंट्स दिए और तीनों पॉइंट्स आपस में कोलिनियर है। What is the meaning of collinear? Sir collinear points का मतलब हो गया ऐसे पॉइंट्स जो सीधी स्ट्रेट लाइन पर आते हो, तो कोलिनियर पॉइंट्स कहलाएंगे। अब एक बात बताओ, तीन पॉइंट्स दिए मैंने आपको और तीनों पॉइंट्स कोलिनियर हैं, मतलब एक सीधी लाइन पर आ रहे हैं, है ना, एक सीधी लाइन पर आ रहे हैं। मैंने कहा कि दोस्त ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर है, तो यार एक बात बताओ, इससे ट्रायंगल बन पाएगा क्या? बिल्कुल नहीं बनेगा। और अगर ट्रायंगल नहीं बनेगा तो उस ट्रायंगल का एरिया क्या होगा? अरे सर ट्रायंगल बन ही नहीं रहा है, तो जब ट्रायंगल नहीं है तो उसका एरिया भी नहीं है, एरिया नहीं है मतलब एरिया जीरो। तो याद रखना the area of triangle formed by three collinear points. पहली बात तो एक पॉइंट, ये, ये पॉइंट बहुत आप कह सकते हो कंट्रोवर्शियल है। क्या? The area of the triangle formed by three collinear points. Sir collinear points से तो ट्रायंगल बनता ही नहीं है, पर इनने एक कॉन्ट्रोवर्शियल स्टेटमेंट ले लिया कि मान के चलो तीन पॉइंट्स हैं, उन तीनों पॉइंट से तुमने एरिया निकाला और एरिया निकाल के तुमने देखा यार इसी फॉर्मूले से, यही वाले फॉर्मूले से तुमने एरिया निकाला और तुमने देखा एरिया तो जीरो आ रहा है, तो समझ जाना वो ट्रायंगल ही नहीं है। फिर उन तीनों पॉइंट्स से बनने वाला ट्रायंगल एक्चुअली ट्रायंगल है ही नहीं है, वो तीनों पॉइंट तो सीधी लाइन पर आ रहे हैं, वो तीनों पॉइंट्स तो कोलिनियर पॉइंट्स हैं, समझ जाओ। बेसिक सी चीज है, अगर तीन पॉइंट्स कोलिनियर हैं, कोलिनियर का मतलब एक सीधी लाइन पर आ रहे हैं, तो फिर वो ट्रायंगल नहीं बना पाएंगे। मतलब अगर मैंने उस ट्रायंगल का एरिया निकालने की कोशिश भी की तो जीरो आएगा, क्योंकि ट्रायंगल बन ही नहीं रहा है। अब मान के चलो तीन पॉइंट्स दिए, हमें नहीं पता ये कोलिनियर है या नहीं, हम कैसे पता लगाएं इसको कोलिनियर है कि नहीं? सिंपल है, तीनों पॉइंट्स को x one, x one, y one, x two, y two, x three, y three मान के area of triangle निकाल लो। अगर area of triangle जीरो आ जाए तो समझ जाना वो तीनों पॉइंट्स कोलिनियर हैं, मतलब वो तीनों पॉइंट्स एक सीधी लाइन बना रहे हैं, ना कि ट्रायंगल। और अगर जीरो नहीं आए तो समझ जाना वो कोलिनियर नहीं है, खत्म। ठीक है, क्लियर है? Yes sir. अब कुछ एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे अपन, ठीक है। अब कुछ एग्जाम्पल्स लेंगे इसी area of triangle चैप्टर के बेसिस पे, कुछ ट्रायंगल्स, सॉरी कुछ ट्रायंगल्स कह रहे हैं, कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं, ठीक है, डन सर। वैसे एग्जाम्पल्स तो मेरे पास काफी हैं, बट I guess चलो मैं अपने मन से ही ले लेता हूं एक आध एग्जाम्पल, ठीक है, डन सर। देखो आपसे कहा गया फाइंड, ध्यान से सुनना बेटा, find the area of triangle, find the area of triangle whose vertices are, whose vertices are, अब वर्टिसेस दी गई हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना सर, माइनस टू कॉमा थ्री, ठीक है सर, फोर कॉमा फोर, ठीक है सर, zero comma minus two. ये तीन वर्टिसेस आपको दी गई हैं, ठीक है। अब सोचो इसका ट्रायंगल का एरिया कैसे निकलेगा। अरे सर अब अपने पास तीनों वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स हैं, हमारे पास लेंथ, ब्रेथ, हाइट, बेस, परपेंड ये कुछ नहीं है, हमारे पास है तीन वर्टिसेस। तो हमने क्या करा, एक पिद्दी सा ट्रायंगल बना दिया, एक पिद्दी सा ट्रायंगल बना लिया और उस पिद्दी से ट्रायंगल का नाम रख लिया बेटा एबीसी। क्या नाम रखा दोस्त अपन ने? A B C. Sir हमने इस पिद्दी से ट्रायंगल का नाम रख लिया ए बी सी, ठीक है। तो इसका नाम रखा बेटा ए, इसका नाम रखा बेटा बी, इसका नाम रख दिया सी, ठीक है। अब ए को हमने ये मान लिया है ना, ये मान लिया माइनस टू कॉमा थ्री, जरूरी नहीं है पर मान लो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बी हमने ये मान लिया फोर कॉमा फोर, ठीक है सर, फोर कॉमा फोर। सी हमने ये मान लिया सर जीरो कॉमा माइनस टू, ठीक है, जीरो कॉमा माइनस टू। अब देखना ध्यान से, सबसे पहला काम क्या होता है सर, जो पॉइंट्स है उनको x one, y one, x two, y two, x three, y three के नाम देना पड़ेगा, ठीक है सर। तो पहले वाले पॉइंट को x, x one y one कह दो सर, ये एक्स वन हो गया और ये वाई वन हो गया, ये एक्स टू हो गया और ये वाई टू हो गया, ये एक्स थ्री हो गया और बेटा ये वाई थ्री हो गया। इतनी बात क्लियर है? हाँ सर। अब हमने ध्यान किया फॉर्मूला, देखो एक तो फॉर्मूला वो रटा होगा, एक तो फॉर्मूला रट लिया, लर्न कर लिया है ना, दोनों चीजें। देखो, देखो ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनना। अगर आप area of triangle निकालना चाहते हो प्रॉपर डिटर्मिनेंट लिख के, तो आप ऐसे लिख सकते हो, area of triangle is equal to half, half और डिटर्मिनेंट का फॉर्मूला यानी एक्स वन वाई वन और वन, एक्स टू वाई टू और वन, एक्स थ्री वाई थ्री और वन, और ये बंद कर दिया। या तो ऐसे कर सकते हो, फिर आप यहां से कॉपी कर लो। कैसे कॉपी करेंगे सर? देखो ऐसे कॉपी करेंगे, देखो वन बाय टू, मैं आपको थोड़ी सी चीटिंग करना सिखा रहा हूं थोड़ी सी, ठीक है। एक्स वन वाई वन बेटा माइनस टू और थ्री है ना, एक्स वन वाई वन और फिर वन, तो यहां one, x two y two four और फोर, फोर फोर और यहां तो वन आना ही है, ठीक है। X three y three, x three y three, zero और minus two, zero minus two और वन, और लाइन खींच दो। अब इसके बाद ध्यान से सुनना, इसके बाद आपको डायरेक्ट फॉर्मूला लिखना है। इतना आपने लिखकर दिखा दिया, आपने इतना लिखकर ये पता क्या प्रूफ कर दिया, आपने प्रूफ कर दिया कि आपको पता है कि हम इस ट्रायंगल का एरिया डिटर्मिनेंट के जैसा डिटर्मिनेंट की मदद से निकाल सकते हैं। इसके बाद आपको ज्यादा कुछ नाटक नहीं करना है। आप ज्यादा इसमें देखो डिटर्मिनेंट थ्री बाय थ्री का डिटर्मिनेंट कैसे सॉल्व करते, कोई एक रो सेलेक्ट करो, उसके नंबर्स लिखो प्लस माइनस, आपको आता है, मैं सिखा चुका हूं थ्री बाय थ्री का डिटर्मिनेंट कैसे निकालते, सबको पता है। लेकिन यहां थोड़ी सी चीटिंग कर लो। यहां कैसी चीटिंग सर बताता हूं, कुछ नहीं करना, बस वही फॉर्मूला लिख लो बेटा, वन बाय टू ठीक है, bracket x y minus y, ठीक है, प्लस फिर से x y minus y, x y minus y plus, ठीक है, एक्स वाई माइनस वाई, तीन बार लिख लो बस, लिख लिया सर, ब्रैकेट बंद कर दो बस, one two three, one two three वही सब लिख लो, वन टू थ्री, वन से शुरू कर दिया, यहां टू से शुरू कर दो, टू थ्री, फिर फोर मत लिख देना, वन आएगा, टू से शुरू करो, अब थ्री से शुरू करो, थ्री फिर फोर नहीं बेटा, वन टू थ्री वन और टू, क्लियर है? हाँ सर, चलो बस वैल्यू रखनी है और कुछ नहीं करना है तुम्हें, सिर्फ वैल्यू रखनी है, सिर्फ वैल्यू, ठीक है सर। एक्स वन क्या है सर, एक्स वन वहां देखो माइनस टू है तो माइनस टू लिखा, ब्रैकेट, वाई टू क्या है सर, वाई टू देखो वाई टू फोर है, Y two minus Y three, Y two minus minus two, ठीक है, वाई टू बेटा फोर है, ठीक है, माइनस, और वाई थ्री बेटा माइनस टू है जो यहां आके प्लस का टू बन जाएगा, ठीक है, bracket close plus. X two कौन है भैया, एक्स टू फोर है सर, तो एक्स टू हमने फोर लिखा, bracket Y three minus Y one, Y three है बेटा अपना माइनस टू, ठीक है, minus Y one, Y one है अपना थ्री, ठीक है, थ्री लिख दिया, bracket close plus. X three क्या है दोस्त, एक्स थ्री है जीरो, जीरो ब्रैकेट, देखो जीरो का मल्टीप्लाई हो गया इस पूरे ब्रैकेट में, तो इसको तो ऐसे ही लिख दो Y one minus Y two, तो खत्म हो जाएगा, है ना बेटा, ये तो खत्म, जीरो इंटू दिस होल तो खत्म हो गया, इसको तो ऐसे ही लिख दो और अपन वन बाई टू ऐसे लिख देंगे, ठीक है, डन है सर, बिल्कुल डन है। अब हमने क्या करा, ध्यान से सुनना बेटा, माइनस टू इंटू सिक्स तो माइनस का ट्वेल्व हो गया, ये माइनस का ट्वेल्व हो गया, ठीक है सर, और minus two minus three minus five, minus five into four, four five twenty, minus का ट्वेंटी हो गया, ठीक है, माइनस का ट्वेंटी हो गया, ब्रैकेट क्लोज, और वन बाई टू यहां सर चल ही रहा है, तो माइनस ट्वेंटी और माइनस ट्वेल्व माइनस का thirty two, one by two into minus का थर्टी टू, और बेटा जैसे ही हमने इसका कैलकुलेट किया तो ये माइनस का सिक्सटीन आएगा। क्या area of triangle माइनस में आ सकता? बिल्कुल नहीं आ सकता। यही पॉइंट मैं अपन ने समझा था पीछे, क्या कि भैया कभी कभी डिटर्मिनेंट हमको नेगेटिव वैल्यू लाके दे सकता है। जैसे ये डिटर्मिनेंट जब आप सॉल्व करोगे ना तो नेगेटिव वैल्यू आएगी, ठीक है। तो माइनस सिक्सटीन नहीं, हम बेटा लिखेंगे therefore area of triangle is sixteen. क्या लिखेंगे? Area of triangle is equal to sixteen, ठीक है, सिक्सटीन स्क्वायर। अगर ये सेंटीमीटर में दे दिया होता तो सेंटीमीटर स्क्वायर लिखते, या यूनिट स्क्वायर तो लिखी दो, sixteen square unit, S Q U T, U T यानी यूनिट। लो भैया ये कंप्लीट हो गया अपना, ठीक है, डन है, यस सर डन है। अब चलते हैं अपन नेक्स्ट पे, ठीक है, एक आध क्वेश्चन और देखते हैं। इसको मैंने इरेज कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से सुनना बेटा, बहुत ही सॉलिड, बहुत ही दमदार क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ध्यान से सुनना जी सर। अब <clears throat> बहुत प्रॉपर एक अच्छा क्वेश्चन है, बहुत प्रॉपर क्वेश्चन है। क्या देखो क्वेश्चन कह रहा है, अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं ना, इसलिए मैं अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस भी आपको करा देता हूं, ठीक है सर। क्वेश्चन कह सकता है कि पता करो, check whether the given points are collinear और नॉट, बस इतना सा क्वेश्चन आ सकता है। क्या sir? Check Check whether the given points, check whether the given points are collinear or not. Given points are collinear or not. ठीक है, अब कोलिनियर क्या होता? कोलिनियर का मतलब ऐसे पॉइंट्स जो सीधी लाइन पर आते हों, the points which falls on a straight line, वो कोलिनियर होते हैं। ठीक है सर। अच्छा नेक्स्ट, ध्यान से सुनना, बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। अब आपको पॉइंट दे दिया गया माइनस वन कॉमा टू, ठीक है, फाइव कॉमा फोर, ठीक है, माइनस फोर कॉमा थ्री। अब ये पॉइंट दे दिया गया आपको, आपसे कहा गया पता करो। अब ध्यान से सुन लो नोट, मैं आपको प्रीवियस स्लाइड पे भी बता चुका हूं, यहां पर भी लिख देता हूं नोट। क्या है सर ये नोट, ध्यान से सुनोगे समझोगे समझ में आएगा। क्या बात नंबर एक, बात नंबर एक, पॉइंट नंबर वन, ठीक है। अगर, अगर if three points are collinear, अगर तीन पॉइंट्स कोलिनियर हैं, if three points are collinear, अगर तीन पॉइंट्स कोलिनियर हैं, आर कोलिनियर, देन उन तीनों पॉइंट्स की मदद से अगर हमने area of triangle निकालने की कोशिश करी तो वो जीरो आएगा। If three points are collinear then area of triangle will be equal to zero. तो भैया area of triangle, क्योंकि ट्राइंगल बनेगा ही नहीं भाई, कोलिनियर पॉइंट्स हैं, अगर पॉइंट्स कोलिनियर है सीधी लाइन पे आ रहे हैं तो वो ट्राइंगल नहीं बना पाएंगे, और अगर हम जबरदस्ती उन पॉइंट्स से जो कोलिनियर हैं उनसे ट्राइंगल का एरिया निकालने की कोशिश करेंगे तो फिर तो जीरो देगा ना, क्योंकि ट्राइंगल बनेगा नहीं तो एरिया नहीं होगा, एरिया नहीं होगा मतलब एरिया जीरो। ठीक है, डन सर। अच्छा दूसरी बात, दूसरी बात, और अगर area not equal to zero आ जाए तो, if area of triangle, area of triangle is not equal to zero, positive negative नहीं, पॉजिटिव ही आएगा, अगर जीरो नहीं आएगा तो पॉजिटिव आएगा, पॉजिटिव लेंगे, अगर नेगेटिव आ गया तो नेगेटिव का सिंबल हटा देना। अगर area of triangle जीरो के बराबर नहीं आया तो, तो फिर अपन क्या कहेंगे, then points are not collinear, then points are non collinear. भैया कोलिनियर नहीं होंगे मतलब वो एक सीधी लाइन नहीं बना रहे होंगे, वो तीनों मिलकर एक स्ट्रेट लाइन पर नहीं आ रहे होंगे। तो अब इसको चेक करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपल है सर। सर आप कह रहे हो कि यहां पर पता करो कि ये तीनों पॉइंट्स कोलिनियर है कि नहीं, तो सर इसका तो एक ही तरीका है, बोलो क्या सर, इन तीनों को मान लो कि ये ट्राइंगल बना रहे हैं, मान लो, मान लो कि ट्राइंगल बना रहे हैं, और इनका एरिया निकाल लो। अगर जीरो आ गया तो प्रूव हो जाएगा कि भैया इससे तो ट्राइंगल बन ही नहीं रहा। देखो ट्राइंगल का एरिया अगर जीरो आ जाए, area of triangle अगर जीरो आ जाए तो इस लाइन से हमें एक चीज पता चलती है कि भैया ट्राइंगल बन ही नहीं रहा है, तभी तो एरिया नहीं आ रहा है।
है ना। तो इससे अपन क्या करते हैं सर, ट्राइंगल का एरिया निकालते हैं। तो बेटा इसको अपन ले लेते हैं एक्स वन वाई वन, ठीक है, इसको ले लेते हैं एक्स वन वाई वन, इसको ले लेते हैं एक्स वाई यानी एक्स टू वाई टू, इसको ले लेते हैं x three y three, x three y three. Done, बिल्कुल डन सर। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, ध्यान से सुनना। अब अपन सिर्फ area of triangle चेक करना है इनकी मदद से, हमें ये नहीं पता कि ये ट्राइंगल एक्चुअली बना भी रहा है कि नहीं, हमें नहीं पता, हम तो तुक्का लगा रहे हैं, हम तो बस area of triangle निकाल रहे हैं सर। वन अपॉन टू, कौन सा डिटर्मिनेंट वाला फॉर्मूला लगा सकते हो तुम, लेकिन लगाना तो तुम्हें लास्ट में यही एक्स वाला फॉर्मूला लगेगा, है ना, एक्स वाई वन वही sir, x one y two minus y three bracket close plus x two y three minus y one bracket close plus x three y one minus y two. बस इनमें बस ये बता देगा अपन को कि भैया ये तीनों कोलिनियर हैं कि नहीं। चलो दोस्त जल्दी से वैल्यू रखते हैं। One by two bracket x one, x one है सर माइनस का वन, ठीक है, y two minus y one, y two है फोर, ठीक है, minus y three, y three, y three है थ्री, तो सर थ्री लिख देंगे, ठीक है, plus sir x two, x two क्या है दोस्त, एक्स टू है फाइव, ठीक है, bracket y three minus y one, y three है three minus y one, y one है सर टू, टू लिख दिया, ठीक है, <clears throat> plus x three, x three है माइनस फोर, तो यहां माइनस फोर लिखा ब्रैकेट, फिर आएगा y one minus y two, three minus four, three minus y two है four, bracket close, bracket close, done, बिल्कुल done sir. One by two as it is, ठीक है, four minus three is one, one into minus one बेटा माइनस का वन आ जाएगा, ठीक है सर। थ्री माइनस टू क्या होगा, थ्री माइनस टू बेटा होगा वन, फाइव इंटू वन तो प्लस का फाइव आ जाएगा बेटा, ठीक है। थ्री माइनस फोर माइनस का one, minus one into minus four plus का फोर, सर प्लस का फोर आ जाएगा, ठीक है भाई। तो सर ये होगा फोर नाइन एट, तो वन बाय टू इंटू एट, और बेटा ये फोर आ गया। क्या ये जीरो आया? ये जीरो नहीं आया, इसने एक एरिया दिया, और अगर इन तीनों पॉइंट्स ने मिलके area of triangle के फॉर्मूले को सेटिस्फाई करके जीरो के बराबर आंसर नहीं दिया, नॉट इक्वल टू जीरो, तो भाई साहब हमारा एरिया जीरो नहीं आया, तो आंसर क्या आया कि ये पॉइंट्स कोलिनियर नहीं है, these three points are not collinear, they are making a triangle, ठीक है। तो ये परफेक्टली एक ट्रायंगल बना रहे हैं। बात क्लियर हो गई सर? बिल्कुल क्लियर हो गई, हंड्रेड एंड टेन परसेंट क्लियर हो गई होगी अब तो, ठीक है ना, परफेक्ट क्लियर है सर। चलो इसको क्लियर करते हैं। I hope कि आपको ये चीजें समझ में आ गई होंगी। जल्दी से एक बार ही और पढ़ लो बेटा। So let us move on to our next question. एक क्वेश्चन और देखेंगे सो that आपको तैयारी हो जाए कि हाँ सर हमें कैसे कैसे क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं और कैसे कैसे क्वेश्चंस हमें करने पड़ेंगे एग्जाम्पल्स में, एक्सरसाइजेस में या मिसलेनियस में, और भी तरह तरह की कई चीजें आती हैं, ठीक है। डन सर, चलो।
एक लास्ट टाइप का क्वेश्चन और करेंगे दोस्त। चलिए सर, कमर में दर्द हो रहा है यार, तो इसको इरेज कर देते हैं, इसको इरेज कर दिया। क्वेश्चन है बेटा, फाइंड द वर्टिसेस या find the equation of the line joining. देखो find the equation of the line joining, ध्यान से सुनना, क्वेश्चन भूल जाता हूं यार, याददाश्त कमजोर हो गई है, ठीक है। फाइंड, लास्ट क्वेश्चन है बेटा ये, find the equation of the line, find the equation of the line of the line joining A 3 comma 2 and B, mm, A and B, ठीक है। Find the equation of the line joining A and B, B क्या मान ले, माइनस वन कॉमा फोर, ठीक है। ये क्वेश्चन है। अब आपसे सिर्फ एक इक्वेशन ऑफ द लाइन पूछी गई है जो इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर रही है, और ध्यान रखना यहां पर हमें डिटर्मिनेंट का इस्तेमाल करना है, we have to use determinant, ठीक है, यूजिंग डिटर्मिनेंट। अब कैसे करेंगे? अच्छा, सबसे पहले क्वेश्चन के बेसिक्स को समझते हैं, ठीक है। सर जी एक लाइन है, ठीक है, एक लाइन है, और सर इस लाइन में ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी, ठीक है, ठीक है, ये ए है और ये बी है। सर जी ए के क्या कोऑर्डिनेट्स हैं, थ्री कॉमा टू, बी के क्या कोऑर्डिनेट्स हैं, माइनस वन कॉमा फोर, ठीक है, ठीक है, ये अपने कोऑर्डिनेट्स हैं। अब इन्होंने कहा इस लाइन की इक्वेशन बताओ, इसी लाइन की इक्वेशन बतानी है। देखो इसको करेंगे कैसे, ध्यान से सुनना। अपन एक काम करते हैं, अपन मान लेते हैं कि इसके बीच में कोई एक पॉइंट है सी, और इसको कह देते हैं सर ये एक्स वाई है, ठीक है, एक्स कॉमा वाई मान लेते हैं इसको। कोई दिक्कत, कोई तसल्ली, कोई problem? No sir, no problem. अब सुनते जाना मेरी बात, जी सर सुनते जाना, कुछ नहीं करना है तुम्हें, छोटी सी चीज करनी है। क्या तुम्हें एक छोटी सी चीज ये करनी है, इसको एक्स वन वाई वन मान लो, है ना, इसको एक्स वन वाई वन, इसको एक्स टू वाई टू मान लो, एक्स टू वाई टू, इसको एक्स थ्री वाई थ्री मान लो, कुछ भी, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, डन सर। और बेटा अपन को पता है, गौर से सुनना, ये तीनों पॉइंट तो कोलिनियर है, कोलिनियर मतलब सीधी लाइन पे आ रहे हैं, बिल्कुल आ रहे हैं सर। तो अगर मैंने जबरदस्ती इन तीनों पॉइंट्स की मदद से area of triangle निकाला तो जीरो आएगा, क्योंकि सर ये तीनों पॉइंट्स ए सी बी तीनों पॉइंट्स कोलिनियर है। कोलिनियर वाले पॉइंट्स से अगर हम area of triangle जबरदस्ती निकालने की कोशिश करेंगे वो जीरो देगा, ठीक है सर। तो हमें पता है कि सर हम यहां क्या करेंगे, area of triangle, यहां क्या आएगा सर? area of triangle आएगा हाफ, डिटर्मिनेंट की मदद से निकालना है, मैं फिर बोल रहा हूं तो डिटर्मिनेंट बनाना पड़ेगा। Half sir <clears throat> x one y one और one, x two y two और वन, यहां वन ही आएगा बस, एक्स थ्री वाई थ्री और वन। ये तुम्हें डिटर्मिनेंट लिख के दिखाना पड़ेगा। यहां वैल्यूज लिख देंगे सर, ठीक है, यहां वैल्यूज लिख देंगे हाफ, ठीक है सर, डिटर्मिनेंट, ठीक है, <clears throat> एक्स वन वाई वन थ्री और टू, थ्री टू वन, ठीक है सर, थ्री टू और यहां तो वन आएगा ही आएगा, एक्स वाई और one, x two y two है बेटा एक्स वाई और one, x three y three है बेटा माइनस वन फोर और यहां तो वन आनी है बेटा। बस इतना लिख के, इतना लिख के देखो डिटर्मिनेंट लिख के दिखा दिया अपन ने, यानी अपन ने डिटर्मिनेंट का इस्तेमाल भी कर लिया। हाँ सर, अब हमें पता है कि ये पूरा किसके इक्वल होने वाला है सर, जीरो के इक्वल होने वाला है। क्यों? क्योंकि सर ऑब्वियसली ये ये ट्रायंगल का एरिया है, ये area of triangle है और यहाँ ट्रायंगल तो बन ही नहीं रहा है, ये तो कोलिनियर है, तो एरिया तो जीरो आएगा ना। हाँ सर, अभी ना लिखो बल्कि अब चलते हैं अपन area of triangle निकालने, और area of triangle कैसे निकलता है आप सभी को पता है, वही वाला, मतलब इसी से बनाया वो formula, half into x one y two minus y one, वो इसी से बनाए फॉर्मूला, इसी से बनाए बेटा। तो अपन क्या करेंगे sir, area of triangle is equal to half bracket x one bracket y two minus y one, y two minus y three sorry, plus x two bracket y three minus y one bracket close plus x three bracket y one minus y two minus y two और ब्रैकेट क्लोज, ठीक है, डन सर। बस देख लो भाई क्या है वन, क्या है टू, क्या है थ्री, और बस इसके नीचे अब अपन को इस बारी जीरो रखना है, खत्म, क्योंकि मुझे पता है area of triangle यहां जीरो का क्लियर दिख रहा है, कोलिनियर पॉइंट्स है। तो one by two as it is हमने वन बाई टू लिखा सर, ब्रैकेट, बस खत्म होने वाला है, आखिरी क्वेश्चन है बेटा, इसके बाद नहीं करेंगे अपन। एक्स वन यानी three, y two minus y three, y minus four, y minus four, done है क्या सर? बिल्कुल डन है। Plus x two, x two है सर एक्स, ठीक है, bracket y three minus y two, y three y y three four और minus two, four minus two, ठीक है sir, plus x three, x three है माइनस वन, ठीक है, minus one, y one minus y two, y one है टू और वाई टू है वाई, ठीक है, two minus y, bracket close bracket close. इतनी बात क्लियर है क्या? यस सर, बिल्कुल क्लियर है, ठीक है, बिल्कुल क्लियर है। जल्दी से सॉल्व करते हैं, आंसर आ जाएगा। देखो वन बाई टू जीरो के पास जाएगा, मल्टीप्लाई होकर खत्म हो जाएगा, है ना। तो जीरो इज इक्वल टू बेटा क्या बचा, three into y, three y, three into four twelve, three four ज़ा ट्वेल्व, ठीक है।
X इंटू टू, ये टू है तो प्लस का टू एक्स आएगा, ठीक है सर, है ना, और minus one into two minus two, minus one into minus y plus का वाई। डन है क्या? बिल्कुल डन है, सॉल्व कर दो, आंसर आ गया। देखो सर थ्री वाई और वाई कितने हो गए बेटा, फोर वाई, ठीक है सर फोर वाई हो गया, टू एक्स, ठीक है सर टू एक्स हो गया, माइनस ट्वेल्व और माइनस टू माइनस का फोर्टीन हो गया sir, equal to zero. Clear है? हाँ सर, फोर्टीन को वहां भेज दो, two x plus four y is equal to plus का फोर्टीन, टू कॉमन ले लो बेटा, x plus two y is equal to मेरे प्यारे बच्चे फोर्टीन, टू यहां जाके डिवाइड करेगा, x plus two y is equal to fourteen by two यानी सेवन। ये आंसर आ गया। This is the answer of the equation they were asking. लो भाई आंसर आ गया, खत्म। देख लेना थोड़ी बहुत अगर कहीं एरर वेरर हो गया हो तो खुद सही कर लेना, ठीक है। डन सर, बिल्कुल डन। तो बेटा यहां अपन ये सेशन करते हैं फिनिश। I hope कि आपको ये सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। area of triangle कंप्लीट हो गया। हमारी जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है वो पूरी area of triangle के ऊपर बेस्ड है। बिल्कुल तमीज से, तसल्ली से, तरीके से, इज्जत के साथ हम सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, है ना। लेकिन एक्सरसाइज में पहुंचने से पहले कुछ एग्जाम्पल्स भी आएंगे, दो तीन एग्जाम्पल्स हैं, पहले उनको समझेंगे, ठीक है। सेशन को लाइक कर देना, जल्दी से सेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। ऐसे ही Magnet Brains के साथ पढ़ते रहो बेटा, क्योंकि Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है hundred percent free of cost high quality education for all our students of class K twelve, यानी वो बच्चे जो क्लास किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्व तक किसी भी क्लास में CBSE बोर्ड इंग्लिश मीडियम में पढ़ाई करते हैं, तो आपको Magnet Brains यूट्यूब चैनल पर आकर बढ़िया वाली hundred percent free of cost high quality education हमसे प्राप्त करनी है। बढ़िया तरीके से आपको हर एक कॉन्सेप्ट, हर एक चैप्टर, हर एक क्वेश्चन, हर एक प्रॉब्लम क्लियर की जाती है, समझाई जाती है, सो that आप अपने एग्जाम की बहुत धांसू तरीके से तैयारी कर सको, ठीक है। हिंदी मीडियम के बच्चे जो क्लास सिक्स से लेकर क्लास ट्वेल्व हिंदी मीडियम में पढ़ रहे हैं, पांच state boards, UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board, Delhi board, इन पांच स्टेट बोर्ड से अगर कोई भी हिंदी मीडियम का बच्चा जुड़ा हुआ है और चाहता है कि बेस्ट वाली पढ़ाई कर सके सिक्स क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक की, बेस्ट मतलब बेस्ट वाली पढ़ाई, तो पहुंच जाओ जल्दी से Magnet Brains के हिंदी मीडियम यूट्यूब चैनल पर और बढ़िया सारी वीडियोस देखकर अपना सिलेबस कंप्लीट करो, हर एक चैप्टर, हर एक क्वेश्चन, हर एक सब्जेक्ट का, क्योंकि वहां पर हमारी हिंदी मीडियम की टीम हिंदी मीडियम के बच्चों को बढ़िया यानी high quality videos free of cost high quality education provide करा रहे हैं। हमारे पास नोट्स भी अवेलेबल हैं जो पीडीएफ फॉर्म में है, जो ई बुक्स और E-Notes के फॉर्मेट में है, एग्जाम बूस्टर्स हैं, काफी सारा स्टडी मटेरियल है जो आप डाउनलोड कर सकते हैं हमारी वेबसाइट या एप्लीकेशन पर जाकर। वेबसाइट है W W W dot magnet brains dot com, application Google Play Store से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। हमारे पास क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्व इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम ऑल सब्जेक्ट्स के नोट्स हैं, मैं बता देना चाहता हूं। तो जो आपकी रिक्वायरमेंट है हमारी वेबसाइट या एप्लीकेशन पे जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं। This side Zeeshan signing off, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में। Till then happy learning, take care, bye.